कि असलाम अलेकुम हाई विलकुम बैक टुमाई चैनल है फ्रेंट्स है अज मैं आपको कलर करना बताऊंगी जो की दो तीन रुट पहले मैंने ड्रॉ करके आपको दिखाया हुआ है तो आप कलर के नंबर दिख सकते हैं का बल्ब देख सकते हैं मैंने वाइट क्लर परपल कलर और यह क्रीन क्लर और और वालेट क्लर यह वालेट क्लर अच्छार्स और ये ब्लू कलर ये मेरे कलर हो गए और ये मेरे लेमन येलो कलर मैंने नमबर भी दिखाया है कलर भी दिखाया है आप देख सकते हैं कि मेरे शे कलर हैं और ये मेरे दो ब्रश जो मैं आज के प्रेंटिंग में यूज करूंगी एक नमबर का ब्रश है एक तीन नमबर का ब्रश है दोनों फ्लैट ब्रश है आप देख सकते हैं तो चलिए आप हम चलते हैं पेंटिंग की तरफ तो सबसे पहले प्रेंड्स अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारी वीडियो को आप आप देख सके हमारे तो समस्क्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद और अपको एक घंटि दिखेगी आप उसको भी दबाएग जिससे जिससे आपको हमारी हर वीडियो मिल सकेगी और आप देख सकेंगे हमारी हर वीडियो को जिससे मैं ड्रॉ भी करना बताती हूँ और कलर भी करना बताती हूँ तो आप सब देख पाएंगे तो चलिए हम चलते हैं कलर करने की तरफ कलर करने तो हम यह परपल कलर का पहले यह परपल कलर हम लगाएंगे हमें परपल कलर का फूल बनाना है यह हमारा पहले परपल कलर हो गया फिर नीचे से हम वालेट कलर का लगाएंगे यह आप देख सकते हैं निचे से थोड़ा डार करने के लिए मैंने वालेट कलर लगाय हुआ है और यह उपर से वाइड कलर फ्लावर बहुत खुबसूरत हैं और कलर करने के बाद बहुत खुबसूरत लगेंगे आप वीडियो मिस ना करें पूरी वीडियो देखें आप जान पाएंगे कि कैसे कलर करना है और बहुत यची दिजाइन है आज की कलर भी बहुत ही प्यारा मैंने लगाया हुआ है और फ्लावर भी बहुत अच्छे दिखर है तो ऑप और देखेंगे तो आप को समझ मैं लगाएगा तो हमें इस तरह से सारी फ्लावर पहले पर्पर कलर लगाना है फिर नीचे से वॉलेट कलर लगाना है फिर उपर की तरफ से वाइड कलर लगाना है को अब मैं से किसी ने कमेंड में कहा था मैं इतनी ब्लावर लगाया कर लेकिएर अगर इतनी सारे मैं प्लावर में तेन कलर-द थो अईड ही करूंगी तो फ्लावर में पता ही न्य चलेगा क intellectual कहां से 2017 मिल जाएगी हैं एक कलर लगाने का मतलब है कि सब लिफ एकी में मिलेगी और पता ही नहीं चलेगा कि कौन से लिफ कहां से शुरु हुई है और कैसी है वह दिखेगी नहीं इसके लिए हमें दो तीन कलर का एड़ करना ही पड़ता है तो कोई मुश्किल नहीं है आप भी बना सकते इतना घुबरानी की ज़िरूत नहीं है बनाते बनाते समझ आ जाएगा अब ध्यान से देखो समझो और बनाओ कि सब बन जाएगा कुछ मुश्किल नहीं है को में इसी तरह से फुलार के सारी लिफ भरनी है हुआा हुआा है कर दो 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 कर कर दो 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 dal दो कर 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 दो झाल 25 अड़ो IV भूजज जया जागरा काुपन से का सभ एक टूफ। कि अ noi «च्याल्मश से आइ भाल था मुट् सोर्दर ला सनार सों तर। आप कि शाले कि शेपना झाल, कि ऑन ला मुट। वा जो अजा deposit कि अर्म व्यद त न नहळ। तो यह हमारे आधिफ फ्लावर त्यार हो गए हैं अब हम यह जो छोटे-छोटे जो हमारे डिजाइन है इसको भी देख रहे हैं आप मैं पहले वालिट कलर से किनारी पर आउट लाइन करूंगी फिर बीच में वालिट कलर का थोड़ा सा बरूंगी इस तरह से और इसे मैं परपल गलर से बनाओंगी इस तरह से हैं यह हमारा यह हमारी डिजाइन होगी अब हम लीफ बनाएंगे अब लीफ और डेंठल जो है वह बनाएंगे यह जो कली की डेंठल है उसको डार्क ब्लू कलर लगा रहे हैं जो की बाइस नंबर ब्लू कलर है वह कलर में लगा रही हूं इस तरह से आप देख सकते हैं आप मैं लीफ बनाना बताऊंगे जिसमें मैं पहले ग्रीन कलर एड़ कर रहे हूं आप द्यान से देख सकते हैं पहले मैंने ग्रीन कलर का एड़ किया हुआ है पुली लीफ में हम ग्रीन कलर भर लेंगे फिर जो हमारे ग्रीन कलर जो हमारी लीफ में लीफ का सेफ है जहां जासे खलकेल की कटिंग दिख रही है मॉह से हम डार्क ब्लू कलर का हुआ हरकी हरकी लाइनिंग बनाएंगे जिससे पता चलेगी हमारे लीफ की कटिंग पता चलेगी तो हम वहां डार्क ब्लू लागाएंगे यह तो यह हमारा ग्रीन कलर हो गया है जो कि हमने बनाया के आपको दिखाया अभी जो हमारी है छोटी-छोटी कटी-कटी डिजैन दिख रही है लिफ की कटिंग जो दिख रही है वहाँ पे हां किनारे से आउट लाइनिंग करते हुए वहाँ कि पतली पतली लाइनिंग बनाएंगे इस तरह से इस तरह से इसमें हलका हम किनारे से शेट देंगे जिसे हमारी किनारे से लिफ तुल डार्क दिखेगी और उसमें वो लाइनिंग भी दिखेगी इस तरह से किती प्यारी लिफ बनाने के बाद कि इस तरह से हमें लीफ बनाना है कि आने को confidently है ड्रीमाण कि अच्छान दिखेंगे अगर अच्छा रच सलार में गलर करकी दिखाइगा आपको आप पूरा देखेंगे तो आप समय में आए गा पुर देखिए पको पूरे bleibtyu देखेंगे को asymm لाठी इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखने पड़ेगी कहां मैंने क्या कैसे किया है यह सब छोटी से छोटी चीज़े मैंने इसमें बताई है पूरी आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आएगा तो यहां मैंने लीफ इस तरह बनाया हुआ है आप लीफ को देखे समझ जाएंगे लफ में मैंने टीन लभर फ्लेट ब्रॉम है एक नमबर फ्लेट ब्रस लिद किया थेint इसके लिए मैंने एक नमबर ब्रुष योज किया है और दिस्न मैंने ती नमबर ब्रुष योज किया है जो हमारे बड़े फिलावर जो बड़ी च्छोटी साइज रेती है हम उसी तरह से फ्लैड ब्रुष का चोटे बड़े ब्रीश को होते हैं, हम उसी हिसाब से ब्रिश का..? मैंने एक नंबर पराईनिंग क्लेश एाप देख सकते हैं, मैंने एक नंबर पराईनिंग के लिएмотриश कर रिच केदे लिए लिए और बाकी सिसलिए के लिए जो ग्रीन कलर मैंने भारा उसके लिए मैंने तीन नमबर फ्रेड प्रेश रिस किया है वो भी आपने अभी देखा है अभी अभी मैंने बना के दिखाया आपको तो इस तरह से हमारी लीफ हम कलर करेंगे बहुत खुब्सूरत प्रेंटिंग आप वो यूडियो ज़रूर देखें और ज्यादा से ज्यादा मेरी वीडियो का शेयर करें लाइक करें कमेंट करें और मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बुलें साथ ने बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे हमारी वीडियो की नौटिवेकिशन आपको मिल सकेगी और आप देख सकेंगे हमारी हर वीडियो को और मैं आपको ड्रॉ करके भी दिखाती हूँ और उसके बाद मैं आपको कलर करके भी दिखाती हूँ जिससे आपको ड्रॉ करने भी समझ में आएगा और कलर करना भी समझ में आएगा और आपको डिजाइन भी मिल जाएगी तो फ्रेंट्स हमारी वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भुलें और मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो अच्छी लगे तो आगे भी शेयर करिए अपने दोस्तों में तो हम इस तरह से सारे फ्लार करेंगे तो फ्रेंट्स आपको पूरी डिजाइन लास्ट वीडियो में मिल जाएगी तो हम इसी तरह से सारे ही प्रिंटिंग करेंगे आप पूरी डिजाइन देखने के लिए वीडियो तो वीडियो को लास्ट तक देखें आपको पूरी डिजाइन मिल जाएगी और तो इस तरह से हम सारे फ्लावर और जो भी कलियों लिया है मैंने आपको सारे करके बताए हैं आप देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा तो फ्रिंड्स मैं आओंगी फिर निक्स्ट वीडियो के साथ तक तक के लिए बाई जुआ मियाद रखिए अल्ला हाफीज प्लावर माण्या-बश्डियो श्लाव हीज़ियो रख स्यूभ रख रख से हुआ रख से हुआ अल्लाव प्लाब लुट कुछा नहीं झाल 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 झाल